करनाल के सेक्टर चौदह में मकान नंबर तीन सौ पच्चीस जो एक बुजुर्ग दंपत्ति का है, पर कब्जाधारियों द्वारा कब्जा किए जाने का मामला गर्माता जा रहा है, जिसके चलते आज करनाल की विभिन्न सामाजिक संस्था युवा बोलेगा मंच के अध्यक्ष जे पी शेखपुरा की अध्यक्षता में सेक्टर चौदह के मकान नंबर तीन सौ पच्चीस के सामने आकर बैठ गई और उन्होंने मकान खाली कराने की मांग की। मकान के मालिक वृद्ध दंपत्ति द्वारा अंदर चारपाई बिछाकर बिठाया गया। वहीं इस मामले को गर्माता देखकर पुलिस भी मौके पर पहुंची। इस दौरान मौके पर शहर के कई पार्षद एवं गणमान्य व्यक्ति भी मौजूद रहे। यहाँ हम आपको बता दें कि करनाल के सेक्टर चौदह मकान नंबर तीन सौ पच्चीस जो एक बुजुर्ग दंपत्ति का है, यह बुजुर्ग दंपत्ति सरकारी नौकरी से रिटायर्ड है। इनके बेटे की लगभग तेईस साल पहले मृत्यु हो गई थी। इनको अकेला जानकर एवं बुजुर्ग समझकर इनके मकान पर कब्जाधारी व्यक्ति द्वारा कब्जा करने का प्रयास किया जा रहा है, जिसको लेकर सभी संस्थाओं ने इकट्ठे होकर यह आवाज सरकार तक पहुंचाने का अनुरोध किया है। मौके पर बुजुर्ग दंपत्ति ने बताया कि कब्जाधारी को उन्होंने मकान किराए पर दे रखा था, परंतु वह उनको अकेला जानकर पिछले बारह साल से उस पर कब्जा किए हुए हैं और वह किराए के मकान में रहने को मजबूर है। उन्होंने कहा कि पुलिस में एवं सी एम विंडो में भी शिकायत करने पर अभी तक कब्जाधारी के खिलाफ कोई भी कार्यवाही नहीं हो पाई है। उन्होंने सरकार से अनुरोध किया है कि उनके मकान को खाली करवा उम्र के इस दौर में अपने मकान में रहने के लिए भेजा जाए। इसी मामले को लेकर आज बड़ी संख्या में शहर की विभिन्न संस्थाओं के लोग यहां पर पहुंचे और वृद्ध दंपत्ति को मकान वापस देने की मांग करने लगे, जिसको बाद में पुलिस ने आकर समझा बुझाकर लोगों को शांत करवाया और मिल बैठकर इस मामले को सुलझाने की बात कही। देखिए एक रिपोर्ट।
तो आज आप बैठ गए अंदर?
बिल्कुल बैठेंगे, यदि मेरे को सुरक्षा मिल जाए समाज की, मेरे हम दोनों को ये मार देंगे।
समाज के लोग आपके साथ खड़े हैं यहाँ सारे।
बिल्कुल मेरे को पूरा विश्वास है, मेरा समाज मेरे साथ, सारे सिख कौम साथ है मेरे पास।
सिख कौम भी है, सारे खड़े हैं, सारी बरादरी के लोग खड़े हैं,
मुझे मैं, वो आज मेरे को अपने ऊपर गर्व हो रहा है कि भगवान वो साथ में है। कोई नहीं कह सकता कि भगवान नहीं है, भगवान है तो आज सारे मेरे साथ खड़े हैं। लोग लोग कहते हैं कि भगवान नहीं है, आज मैं देख रही हूँ कि भगवान
सच्चाई के साथ खड़े हैं जी, ये सच्चाई है। एक शरीफ औरत और दंपति के साथ, इनके साथ क्या है, ये डंडे नहीं उठा सकते, इसलिए ये बदमाश पार्टी कहीं भी ये माफिया इकट्ठा हो जाता है और यहाँ पर आकर कब्जे कर लेता है।
अप्रैल सोलह अप्रैल को मैं यहाँ आई तो अंदर आने की जगह मेरा हाथ काट दिया गया
ये कब्जे आज नहीं तो कल किसी को किसी को आगे आना ही पड़ेगा, हटाना ही पड़ेगा, नहीं तो ये समाज सारा
सामने आना ही
और ये कहा गया कि तू पति को लेकर आएगी।
करनाल को निकल जाएगा। इसको हटाना पड़ेगा ये कब्जेदारियों को। और सिख कौम ने नौ तरीक तक का टाइम दे दिया है, अगर प्यार से हाथ जोड़ के विनती है ये खाली कर दो, नहीं तो सिख कौम अपने घोड़ों समेत होला मोहल्ला मना के अपने गुरुद्वारे से सारी कौमें यहीं आकर बैठेंगी और आपको फिर मकान खाली करके देना ही पड़ेगा।
पीड़ित परिवार
और सिख कौम आज तक किसी के आगे नहीं झुकी, सिख कौम हमेशा आगे की आगे रही है। इन दंपतियों को जब तक इंसाफ नहीं मिलता तब तक ये सिख कौम झंडा लेकर यहाँ बैठी रहेगी और अपना होला मोहल्ला के बाद यहाँ पे धरने घोड़े सब अपने सारा सामान लेकर यहीं पे राशन पानी लेकर बैठ जाएंगे। इनको खाली तो करना ही पड़ेगा। ये जो बदमाश पार्टियां ऐसे कैसे कब्जे कर लेंगी?
सर, जिस तरह से आप लोग बुला रहे हैं अभी, अगर आप हम आपका भी साथ देने को तैयार है, आपके पास कोई कागज है बताइए, वो आ नहीं रहे, क्या लगता है इससे?
हमारे पास अपनी रजिस्ट्री है, कागज है, सारा कुछ है। उनके पास सिर्फ ख्याली ख्याली कागज है जो दिखाते ही नहीं है। होएंगे तो दिखाएंगे ना। हम तो ये कहते हैं कागज दिखाओ, दंपतियों को कुछ नहीं दिखा रहे वो, और ये उलझा रहे हैं, उलझा उलझा कर भी किसी तरीके कोर्ट में चले जाए, कोर्ट में कोई इंसाफी होनी है।
सुबह शाम से किराया नहीं दे रहे, दबा भी रहे हैं।
ये ये चक्कर में घूम रहे हैं।
आज बुजुर्ग दंपत्ति अपने मकान को देखने आए हैं। बारह साल बाद अपना मकान देखा है। तीन सौ पच्चीस नंबर मकान, जहां ना कुछ नहीं है, वैसे दिया था अपना बेटा समझ के, बेटा गुजर गया था और खाट बिछा दी है, यहीं बैठ गए हैं। सामाजिक संस्थाएं आ रही हैं, अपने मकान को देखने के लिए आए थे पर यहीं बैठ गए हैं। मकान से नहीं जाना चाहते हैं, वो कहेंगे मर जाएंगे, कट जाएंगे, अपने मकान से नहीं देना चाहते हैं, बस अपने मकान में बैठ गए हैं।
तो आज क्या कब्जा दिलवाया आपने?
कब्जा कब्जाधारी से कब्जा क्या असली आदमी आया है। कब्जे कब्जा कब्जा समझो कि कब्जा वाला अंदर बैठा हुआ है, बात नहीं कर रहा, मीडिया अंदर खड़ी है, भाई बात करो, डॉक्यूमेंट्स दिखाओ, कोई चेक वेक दिखाओ, कुछ भी दिखाओ, पर बुद्धि भ्रष्ट हो गई है जो कब्जा करने वाले हैं।
तो क्या अपील करते हैं अन्य लोगों से?
बस करनाल के लोगों आ जाओ, जहां जहां भी है इकट्ठे हो जाओ। तीन सौ पच्चीस नंबर मकान में अब बूढ़ा बूढ़ी नहीं जाएंगे, यहीं पर रहेंगे। बुजुर्ग आदमी नहीं जाएंगे कहीं भी, यही नहीं जाएंगे कहीं भी। हाँ मंगाओ भाई गद्दे गुद्दे।
हमें जो है घर से बाहर निकाला हुआ है और वो कह रहे हैं कि भाई हमने इसकी रजिस्ट्री नहीं कराई, रजिस्ट्री का कोई पैसे का प्रूफ है ये लोग नहीं दे रहे हैं। तो आज जो है सामाजिक संस्थाओं के आह्वान पर तो इनको जो बुजुर्गों को अपना जो है आशियाना आज हम मुहैया कराया है सामाजिक संस्थाओं ने मिलकर, और उसमें राजनीतिक पार्टी के लोग भी हैं। और ये जो जे पी जी का जो है प्रयास है जो ऐसे बुजुर्गों को।
J B D Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at J B D Banquets Enterprise.
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।